नमस्कार, मैं doctor J. R. Yadav, soybean की खेती में आपका स्वागत है। प्रजातियाँ राष्ट्रीय सोयाबीन अनुसंधान केंद्र एवं विभिन्न कृषि विश्वविद्यालयों द्वारा क्षेत्र की अनुकूलता एवं मिट्टी के अनुसार प्रजातियों का विकास किया गया है और उसी के अनुसार सोयाबीन की किस्में बोई जानी चाहिए। अच्छी उपज प्राप्त करने के लिए उन्नतशील प्रजातियों का शुद्ध बीज ही प्रयोग करना चाहिए। सोयाबीन की बुआई के लिए प्रमुख प्रजातियाँ इस प्रकार हैं, जैसे कि पी के चार सौ बहत्तर, पी के दो सौ बासठ, पी के चार सौ सोलह, जे एस इकहत्तर डैश पाँच, पी एस पाँच सौ चौंसठ, जे एस दो, जे एस तिरानवे डैश पाँच, जे एस बहत्तर डैश चवालीस, पूसा बीस, पूसा सोलह, एम ए यू एस सैंतालीस। खेत की तैयारी। सोयाबीन की खेती के लिए सर्वोत्तम भूमि दोमट होती है। बुंदेलखंड की सभी प्रकार की भूमि में इसकी खेती की जा सकती है। जहाँ भी खेत में पानी रुकता है वहाँ सोयाबीन की फसल नहीं लेनी चाहिए। वर्षा प्रारंभ होने पर दो तीन जुताई कल्टीवेटर से करके खेत को भुरभुरा तथा पाटा लगाकर समतल कर लेना चाहिए। बीज की मात्रा एवं बुआई। सोयाबीन की बुआई के लिए बीज की मात्रा 75 से 80 किलोग्राम एक हेक्टेयर के लिए पर्याप्त होती है। बीज का अंकुरण 75 से 80 प्रतिशत से कम नहीं होना चाहिए। बीज को बोने से पूर्व एक किलोग्राम बीज को दो ग्राम थीरम एवं एक ग्राम कार्बेंडाजिम 50 प्रतिशत घुलनशील चूर्ण के मिश्रण से शोधित करना चाहिए। जिन खेतों में पहली बार या काफ़ी समय बाद सोयाबीन की बुआई की जा रही है, वहाँ पर सोयाबीन के विशिष्ट राइजोबियम कल्चर से बीज को शोधित करना चाहिए। एक पैकेट कल्चर 10 किलोग्राम बीज के लिए पर्याप्त होता है। मैदानी क्षेत्रों में सोयाबीन की बुआई का उपयुक्त समय 20 जून से 10 जुलाई तक रहता है।
बुआई में लाइन से लाइन की दूरी 45 सेंटीमीटर तथा पौधे से पौधे की दूरी 3 से 5 सेंटीमीटर एवं बीज को 3 से 4 सेंटीमीटर की गहराई पर बोना चाहिए। खाद एवं उर्वरक। उर्वरकों का प्रयोग मृदा परीक्षण की संस्तुतियों के आधार पर करना चाहिए। यदि मृदा परीक्षण नहीं कराया गया है तो उन्नतशील प्रजातियों के लिए 20 किलोग्राम नत्रजन, 80 किलोग्राम फास्फोरस एवं 40 किलोग्राम पोटास तत्व के रूप में एक हेक्टेयर में प्रयोग करना चाहिए। खाद की पूरी मात्रा अंतिम जुताई में हल के पीछे 6 से 7 सेंटीमीटर गहराई पर डालना चाहिए। खेत तैयारी के समय आखिरी जुताई में 50 से 60 कुंटल सड़ी गोबर की खाद डालने से जड़ों में ग्रंथियां अच्छी बनती हैं तथा 150 से 200 किलोग्राम जिप्सम का प्रयोग प्रति हेक्टेयर की दर से लाभदायक रहता है। सिंचाई। खरीफ मौसम की फसल होने के कारण सामान्यतः सोयाबीन को सिंचाई की आवश्यकता नहीं होती है। फूल एवं फलियों में दाना भरते समय यदि खेत में नमी की कमी हो तो आवश्यकतानुसार एक या दो हल्की सिंचाई करना सोयाबीन में अच्छे उत्पादन के लिए लाभदायक है। खेत में वर्षा का पानी अधिक भर जाने पर खेत से पानी निकाल देना चाहिए, नहीं तो फसल पर कुप्रभाव पड़ता है और पैदावार कम मिलती है। खरपतवार नियंत्रण। सोयाबीन के खेत को निराई गुड़ाई करके खरपतवारों से मुक्त रखना चाहिए। पहली निराई गुड़ाई में 25 दिन बाद, दूसरी 45 दिन बाद करनी चाहिए। खरपतवारों को रासायनिक नियंत्रण के लिए बुआई के 24 घंटे पहले फ्लूक्लोरेलिन 45 ईसी की 2.25 लीटर मात्रा को 700 से 800 लीटर पानी में घोलकर प्रति हेक्टेयर की दर से छिड़काव कर देना चाहिए या सोयाबीन की बुआई के तुरंत बाद एलाक्लोर 50 ईसी की 4 लीटर अथवा मेटोलाक्लोर 50 ईसी की 2 लीटर मात्रा को 700 से 800 लीटर पानी में घोलकर प्रति हेक्टेयर की दर से छिड़काव करना चाहिए।
इससे खरपतवारों का जमाव नहीं होता है। रोग नियंत्रण, सोयाबीन में चारकोल राट, एंथ्रेक्नोज, पीला चित्रवर्ण रोग तथा सूत्रकृमि लगते हैं। चारकोल राट एक फफूंद जनित रोग है। इस बीमारी से पौधे की जड़ें सड़ कर सूख जाती हैं। पौधे के तने का जमीन से ऊपरी हिस्सा लाल भूरे रंग का हो जाता है। पत्तियां पीली पड़कर पौधे मुरझा जाते हैं। इस रोग के नियंत्रण के लिए रोग सहनशील किस्मों की बुआई करनी चाहिए तथा एक दशमलव पाँच ग्राम थीरम एवं एक दशमलव पाँच ग्राम कार्बेंडाजिम से प्रति किलोग्राम बीज की दर से उपचारित करके ही बुआई करनी चाहिए। एंथ्रेक्नोज सोयाबीन में फूल आने की अवस्था में तने, पर्णवृंत व फली पर लाल से गहरे भूरे रंग के अनियमित आकार के धब्बे दिखाई देते हैं। इस रोग के नियंत्रण के लिए रोग सहनशील किस्मों की बुआई करनी चाहिए तथा एक दशमलव पाँच ग्राम थीरम एवं एक दशमलव पाँच ग्राम कार्बेंडाजिम से प्रति किलोग्राम बीज की दर से उपचारित करके ही बुआई करनी चाहिए। रोग का लक्षण दिखाई देने पर जिनेब या मैंकोजेब दो ग्राम प्रति लीटर की दर से छिड़काव करना चाहिए। पीला चित्रवर्ण रोग रोग रोधी प्रजातियों की बुआई करनी चाहिए। इसकी रोकथाम हेतु मिथाइल ओ डेमेटान 25 ईसी अथवा डाइमिथोएट 30 ईसी की एक लीटर मात्रा को 800 से 900 लीटर पानी में घोलकर प्रति हेक्टेयर की दर से छिड़काव करना चाहिए। सूत्रकृमि के नियंत्रण हेतु 10 किलोग्राम फोरेट 10 जी को बुआई के पूर्व प्रयोग करना चाहिए। कीट नियंत्रण, सोयाबीन में फली छेदक कीट, ग्रीन सेमी लूप कीट, बिहार रोमिल सूड़ी, गार्डन बीटल कीट लगते हैं। सोयाबीन की फली छेदक कीट, इस कीट की सूड़ियाँ फलियों को खाकर नुकसान पहुंचाती हैं। इस कीट के नियंत्रण हेतु क्लोरपायरीफॉस 20 ईसी की एक दशमलव पाँच लीटर या क्यूनालफॉस 25 ईसी की एक दशमलव पाँच लीटर मात्रा प्रति हेक्टेयर की दर से 800 से 900 लीटर पानी में मिलाकर छिड़काव करना चाहिए।
ग्रीन सेमी लूप कीट, इस कीट की सूड़ियाँ शीघ्र पकने वाली प्रजातियों में फूल निकलते समय उसकी कलियों को खा जाती हैं। प्रथम फूल के समाप्त होने पर दोबारा पुष्प बनते हैं, जिनमें फलियां बनने पर उनमें दाने नहीं बनते हैं। फसल को इस कीट की हानि से बचाने के लिए क्यूनालफास 25 ईसी की एक दशमलव पाँच लीटर मात्रा प्रति हेक्टेयर की दर से 800 से 900 लीटर पानी में मिलाकर छिड़काव करना चाहिए। बिहार रोमेल सूड़ी, प्रारंभिक अवस्था में इस कीट की सूड़ियाँ एकत्र होकर पत्तियों की सतह पर रहकर क्लोरोफिल को खुरच कर खाती हैं। बाद में पूरे खेत में बिखर कर पत्तियों को खाकर पौधों को पत्ती रहित कर देती हैं। फसल को इस कीट की हानि से बचाने के लिए प्रारंभिक अवस्था में जब गिडारें झुंड में पत्तियों पर दिखाई दें तो ग्रसित पत्ती को तोड़कर नष्ट कर देना चाहिए तथा बाद में क्यूनालफास 25 ईसी की एक दशमलव पाँच लीटर मात्रा प्रति हेक्टेयर की दर से 800 से 900 लीटर पानी में मिलाकर दो तीन छिड़काव करना चाहिए। गर्डिल बीटल कीट की गिडारें तने अथवा टहनियों को अंदर ही अंदर खाती हैं, जिससे पौधा सूख जाता है। फसल को इस कीट की हानि से बचाने के लिए क्यूनालफास 25 ईसी की एक दशमलव पाँच लीटर मात्रा प्रति हेक्टेयर की दर से 800 से 900 लीटर पानी में मिलाकर छिड़काव करना चाहिए। कटाई एवं उपज, फलियों में हरापन पूर्णतया समाप्त होने पर कटाई करनी चाहिए। कटाई के समय बीजों में उपयुक्त नमी की मात्रा 14 से 16 प्रतिशत होनी चाहिए। फसल को दो तीन दिन तक धूप में सुखाकर थ्रेसर से धीमी गति पर मड़ाई करनी चाहिए। मड़ाई के बाद बीज को तीन से चार दिन तक धूप में अच्छी तरह से सुखाकर भंडारण करना चाहिए। सामान्य रूप से सोयाबीन की पैदावार प्रति हेक्टेयर 25 से 30 कुंटल प्राप्त होती है। धन्यवाद।